बहुती अलग तरीके का बहुती सुंदर्शा दोर मेट बनाना बताऊंगे उसके लिए देखे फ्रेंट्स मैंने दो कलर की चुन्नी ले ली हैं और चुन्नी से इतनी एक-एक सेंटेमेटर चोड़ी पट्टे काट ली हैं देखे इस तरह से ये मेरे पास पुरानी चुन्नी चुन्नी और साडि का बहुती अच्छा सा यूज था इससे अब टेबल मेट बनाएं तो आप इसी ठालपोस में यूज कर सकते हैं इस तरह से आप पतिया काट ले और यहां पर मैंने 8 नंबर के नेडल्स ले हैं स्तरह से देखीए अब मैं इसमें फंदे डालूंगे देखीए बिलकुल शिंपल तरिके से फंदे डालूंगे बो तिया आसान तरिके के फंदे हैं, बिगणर भी इने आसानी से डाल सकते हैं देखे इस तरह से हम एक नोट बनाएंगे ऐसे नोट बनाया इस तरह से देखे उंगली पे पट्टे को इसतरह से लपेटेंगे और ऐसे needles में डालेंगे और इस sniff देगे देखे इस तरहसे यह देखे तीन चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंद्रा, सोला, सत्रा, अठारा, उन्नेस, बीस, एकिस, बाइस, तेस, चोविस, देखे, चोविस पंदेशे, मैं यहाँ पर, इस मैट को बनाऊंगे, देखे, इसे बनाने के लिए, यहाँ पर हम, इस तरह से देखे, फस्ट रो हम, बिल्कुल साधा रो निकालेंगे, इस तरह से, जब हम फंदे डालते हैं, तो फस्ट रो थुड़ा सा, आराम से बनाते हैं, इस तरह से, देखे, इस पंदे को इस तरह टाइट करते हैं जाएंगे, और पूरी रो, इस तरह से देखे, डालेंगे, इस तरह से बना लेंगे, फस्ट रो हम थोड़ा सा राम से निकालेंगे, अगर आप जल्दी में निकालेंगे, तो आपके फंदे लूज हो जाएंगे, इस तरह से देखे, आप इसे बड़ा बनाना चाहे हैं, और भी बड़ा बनाना चाहते हैं, तो आप इसमें 30 फंदे ले ले, 40 फंदे लेले, आप जितना भी बड़ा बनाना चाहें, उसी साब से फंदे लेले, मैं इसे 24 फंदे से बनाऊंगी, देखें, इस तरह से, आप इसे उन से भी बना सकते हैं, मैकरम से भी बना सकते हैं, इस तरह से देखें, और मैट बनाने के लिए पुरानी और चुन्नी, आपके पास जो भी कपड़े हैं, इस तरह से देखिए, बनाएंगे. इस देखिए, एक रूप लगा ली हैं, इस तरह से यह पर ऐसे बना ली हैं. आप यहां पर देखिए, हम इस फंदे को बनाएंगे ऐसे, वापिस इसी निडल में डाल लेंगे, फिर से एक बार दुबारा से बनाएंगे, देखिए इस तरह से. बनाया और पट्टी को अपनी तरफ करेंगे यहाँ पर देखिए हम 6 फंदे ले लेंगे 2 फंदे लिए और पट्टी को आगे करके इस तरह से गुमा लेंगे यह देखिए यहाँ पर हमने 2 फंदे का 1 फंदा बनाया और 1 फंदा यहाँ पर बढ़ गया तो ये देखिए एक जाली गिरगी हमारी यहां पर फिर से हम पट्टे को अपने तरफ करेंगे और दो फंदे लेंगे देखिए इससे हमारा फंदा गटता भी नहीं है और हमारी जाली भी डल जाएगी देखिए इस तरह लिया और यहां से इस तरह निकाल दिया यह देखिए हमने दो फंद एक फंदा बनाया और जाली डाली तो यहां पर हमारा एक फंदा बढ़ गया गया देखिए दो हो गए फिर से बनाएंगे इस तरह से देखिए यह हमारे यहां पर तीन हो गए फिर पट्टी को अपनी तरफ करेंगे इस तरह से देखिए यह चार हो गए फिर से पट्टी को अपनी तरफ करेंगे यह देखिए इस तरह से पाच हो गए ऐसे पाच हो गए देखिए एक दो तीन चार पाच पाच हो गए एक बार फिर से करेंगे यह पर देखिए छे फंदे बना लिए हमने छे फंदे पर हमने जाली डाली बाकी पट्टी अपनी तरफ करेंगे और यह फंदे उल्टा उल्टा बोलेंगे हम देखिए एक दो तीन चार पाच छे साथ आट और इस पट्टी को इस तरह से लपेट लेंगे देखिए नो इस तरह से दो फंदे पिछे चोड़ेंगे और वापिस यहीं से पलट जाएंगे इस तरह से देखिए इस पंदे को उतारेंगे और उल्टी रो पूरी उल्टा उल्टा बना लेंगे जो जाली वाला फंदा है उसे भी उतार लेंगे उल्टा सब इफंदे उल्टा उल्टा बना लेंगे उल्टी रो में इस तरह से देखिए इस पंदे को ऐसे इसके साथ में दवाके बना लेंगे ऐसे यह देखिए फिरसे देखिए हम से अड़िछ साउट आ गयी इस संदे को सीधा बनाएंगे एक बार बनाया वापिस निडल्स में डालेंगे फिरसे दभारा से बनाएंगे इसे देखे ऐसे फिर पट्टी को अपनी तरफ करेंगे और यहाँ पर देखे फिर से दो का एक बनाएंगे यहाँ पर हमारा दो फंदे का एक फंदा बन जाएगा और यहाँ पर जाली डल जाएगी इस तरह ऐसे देखे फिर पट्टी को अपनी तरफ करेंगे फिर दो का एक बना देंगे फिर से पट्टी को अपनी तरफ करेंगे दो का एक बना देंगे ऐसे फिर से पट्टी को अपनी तरफ करेंगे दो का एक बना देंगे यह देखिए यहां पर एक, दो, तीन, चार और यह पाँच यह छे, छे बार बनाएंगे पट्टी को अपनी तरफ कर लेंगे दो फन दे लास्ट के फिर से छोड़ेंगे और बाकी फन दे उल्टा-उल्टा बना लेंगे यह देखिए, दो फन दे हम फिर से छोड़ देंगे और वापी से इसे पलट जाएंगे उल्टी रो में हमें कुछ भी नहीं करना है उल्टी रो ऐसे ही उल्टा-उल्टा बना लेने हैं तो चलिए बना लेगे यह देखिए, फिर से हम सीधी साइड आ गए हैं इस पंदे को बनाएंगे सीधा फिर दुबारा से निडल्स में डालेंगे एक बार फिर से बना लेंगे ऐसे देखे दो बार बनाएंगे अगर हम दो बार नहीं बनाएंगे तो यह हमारा यहां से टाइट होता जाएगा क्योंकि यहां पर हम दो दो फंदे इच्छे की साइड चोड़ते हो जारे होगे आप पट्टी को अपनी तरफ करेंगे फिर से देखे एक जाली वाला लेंगे और एक ये दो फंदे का एक बनाएंगे और ये जाली डालेंगे तो हमारा यहां पर पंदा घटेगा भी नहीं और जाली डल जाएगी इस तरह से देखे फिर से अपनी परेंगे और यहाँ पर जाली बना देंगे देखें दो तीन चार पांच एक बार फिर से बनाएंगे पट्टे को अपने तरफ करेंगे दो फंदे फिर से छोड़ देंगे देखें वापिस यह से पलट जाएंगे किस पंदे को उतार लेंगे उल्टी रो में कुछ भी नहीं करना है पूरी रो उल्टा उल्टा बना लेने हैं इस तरह से देखें पूरी रो उल्टा बनाते हुए कमप्लेट करेंगे उल्टी रो में जो फंद आमने जाली वाला है उसे भी उल्टा ही बनाएंगे और जो फंद सीधा बनाय था उसे भी उल्टा ही बना लेने देखें यह देखें फिर से हम सीरी साइड आ गए है इस फंदे को बनाएंगे एक बार फिर से बनाएंगे इसे आगे वाले फंदे को हमें एक सलाई में दो बार बनाना है ऐसे फिर पट्टे को अपनी तरफ कर लेंगे और जो जाली वाला फंदा है वो ले लेंगे एक फंदा आगे से दो का एक बना देंगे यहाँ पर देखिए हमारा एक फंदा बढ़ भी जाएगा और दो का एक बनके हमारी इस तरह से फली बनके आएगी फिर से हम दो का एक बनाएंगे ऐसे हैं दो तेन चार यह देखिए पांच और फिर से यहाँ पर देखिए छे देखिए पट्टी को अपनी तरफ करेंगे और इस तरह से देखिए इस पट्टी को फोल्ड करेंगे आपड़ हैसे फोल्ड किया पट्टी अपनी तरफ करेंगे दो फंदे हम फिर से छोड़ देएंगे देखिए दो दो च्यार दो छे दो आठ दो दस पट्टे को अब पिछे करेंगे इस पंदे को उतारेंगे और बाकी देखे सभी पंदे उल्टा-उल्टा बुन लेंगे ऐसे इस तरह से देखे मैं इसे बना लेती हूँ ये देखे फिर से हम ये दो फंदे छोड़ेंगे तो चलिए मैं बनाने के बाद आपको ये देखे दो दो करते हूँ हमने पिछे की साइड बारा फंदे छोड़ दिये हैं और आगे की साइड इस तरह से हमने जालिया बना ली है आप देखे इस रो में हमें इस फंदे को हम वैसे ही दो बार बनाएंगे और इस पूरी रो को उल्टा उल्टा बना लेंगे देखे जो फंदे हमने दो दो करके छोड़े थे अब की बार उन फंदो को भी हम उल्टा उल्टा बनाएंगे यह जो दो दो करके आमने फंदे छोड़े थे सब इस फंदे उल्टा बना लेंगे इस तरह से देखे लास्ट देखे हमने सब इस फंदे बना लेंगे है इस तरह से यह हमारी देखे यहांपर एक कली बनके आई है इस तरह से इस दो दो करते हुए हमने पिछे की साइड फंदे छोड़े और यहांपर जाली बनाई अब देखे हम यहांपर सेकंड कलर लगाएंगे तो सेकंड कलर लगाने के लिए देखी हम यहांपर इस तरह से आपकोई भी कलर जो कलर आपको पसंद आप कब्संद वो कलर लगा सकते हैं देखे इस तरह से बनाएंगे और इस पट्टी को साथ में दबा लेंगे इस पिंक पट्टी को टाइट कर लेंगे देखें ऐसे दबाते हुए लास्ट तक बनाएंगे बलू कलर से यह देखें यह देखें पूरी रो हमने बना ले इस तरह से इस तरह से हमारी एक कले बन के आ गई है देखें ऐसे इस तरह से देखें जैस इस तरह बनाएंगे तो आप यह पर देखें हमारा टाइट बिल्कुल भी नहीं होएगा इस तरह से बन के आएगा ऐसे अगर आप इस फंदे को डबल भी बनाएंगे तो आपका यह इस तरह से फोल्ड होने लग जाएगा क्योंकि हम फीचे की साइट दो दो फंदे छोड रहे हैं तो देखें अब हम सेकंड कली में भी उसी तरह से बनाएंगे इस तरह को एक बार बनाया वापिस निडल्स में डालेंगे फिर से देखें एक बार फिर से बनाएंगे ऐसे दो बार बनाया पटी को आगे करेंगे दो फंदे लेंगे और यहाँ पर देखिए एक हमारा जाली वाला फंदा बन जाएगा यहाँ पर दो का एक फंदा हो जाएगा तो इस तरह से बनाने से हमारी यहाँ पर जाली बन के आजाएगी और फंदा भी नहीं गटेगा इस तरह देखे, फिर से बनाएंगे, हमें यहां पर 6 फंदे बनाने हैं, सी तरह से, ऐसे, इसे थोड़ा सा हलके आथों से बनाएं, भूचादा टाइट ना बनाएं, देखें, ऐसे, इस तरह पट्टी को फोल्ड कर लेंगे, और आगे की तरफ करेंगे, फिर से दो काईट बनाएंगे, यहां पर जाली डालेंगे, तो इस तरह से जब हम बनाते हैं, तो यह हमारी फली वाली जाली भी बन के आजाएगी, और फंदा भी नहीं गटेगा, इस तरह से देखें, बहुत ही स्मदर्शा हमारा डोर्मेट बन के आएगा, देखें, एक, द यह छे, यहां पर देखें, फिर से आमने उसी तरह से छे जाली बनाई, पट्टे को अपनी तरफ किया, और यहां पर उल्टे उल्टे फंदे बनाएंगे, ऐसे, लास्ट के दो फंदे फिर से छोड़ देंगे, ऐसे, दो फंदे छोड़ेंगे, उल्टी सलाई में कुछ भी नहीं करना है, उल्टी सलाई ऐसे ही उल्टा-उल्टा बुन लेनी है, देखें फ्रेंड्स, इसी तरह से आपको इस मैट में बनाने में दो चीज़ों का ध्यान रखना, एक तो आगे वाले फंदे को, एक ही सला अधि हमारी अच्छी तरह से कली बन के आएगी ऐसे, और देखें, दो दो फंदे पीछे की साइड छोड़ते वे जाना है, तो उल्टी रो में हमें कुछ भी नहीं करना है, इसी तरह से जैसे हमने इस कली को बनाया है, उसी तरह से हम पूरा डोर मैट बनाएंगे, देखें अगर मेरी वीडियो बताने का तरीका अच्छा लगता, तो प्लीज मेरी वीडियो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स ग्रूप में सेर कीजिए, साथ में जो बेल आइकोन है उसे प्रेस कीजिए, ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो की notification सबसे पहले आप तक पहुँच के comment box में लिखके जरूर बताएगा कि आपको मेरा प्यारा सा door mat कैसा लगा देखिए इस तरह से बनाते हैं हम इस पूरी उल्टी रो को उल्टा उल्टा बना लेंगे देखिए friends जैसे मैंने आपको इस कली को बनाना बता है इसी तरह से हम इस पूरे डोर मैट को complete करेंगे देखिए छोटी सी वीडियो में मैंने आपको पूरा डोर मैट बनाने का तरीका बता दिया है इस तरह से जैसे हमने इस कली को बनाया वैसे ही हम पूरे डोर मैट को बनाएंगे ऐसे देखिए इस तरह से बन के आएगा ये देखिए हमारी कितनी प्यारी सी कली बन गई है ऐसे ही हम इस पूरे डॉर मैट को कम्प्लीट करेंगे देखिए आप इन कलियों को अलग-अलग कलर में बनाना चाहें तो अलग-अलग कलर में भी बना सकते हैं आप single color में भी से बना सकते हैं, double color में भी बना सकते हैं, आप पूरे matte की कली अलग-अलग color से भी बना सकते हैं, तो चलिए थूड़ा सा बनाने के मैं आपको दिखाऊंगे, बनने के बाद हमारा matte कैसा लगेगा, देखिए इस तरह से.